नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये हमारा NPCIL का ऑफिशियल पेपर है, जो कि 11 जून 2019 का पेपर है ये। और यह कैटेगरी सेकंड वालों के लिए पेपर है, जो कि आईटीआई बेस पर एग्जाम होता है। तो आप कोई भी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी का तैयारी कर रहे हैं कैटेगरी सेकंड वालों के लिए, तो आपके लिए यह पेपर बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसी आधार पर आपका पेपर आने वाला है। आपके एग्जाम में इसी पैटर्न पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चाहे आप IGCAR का कैटेगरी सेकंड का फॉर्म में भरे हों, या फिर NPCIL का भरे हों, या फिर बार्क का भरे हों, या फिर आप nuclear fuel complex का भरे हों, तो आपका अगर कैटेगरी सेकंड है तो आपका जो पेपर होगा सेम इसी पैटर्न पर होने वाला है। तो आइए हम लोग उसी को सॉल्व कर लेते हैं। और ये जो पेपर है हमारा NPCIL का है और सेम इसी पैटर्न पर आपका एग्जाम में आने वाला है। चाहे आप nuclear fuel complex का तैयारी कर रहे हो या फिर IGCAR का या किसी का भी तैयारी कर रहे हो। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए सेम टू सेम आपका पेपर इसी तरह से आएगा। जो यहाँ पर देखिए है ये हमारा प्री टेस्ट है और यहाँ पर अधिकतम मार्क जो रखा गया है डेढ़ सौ है और आपको एक घंटे का समय मिलेगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें आपके पचास क्वेश्चन रहेंगे, तो पचास क्वेश्चन एक घंटे में करना रहेगा। डेढ़ सौ अधिकतम मार्क रहेगा। एक क्वेश्चन सही होगा तो आपको तीन नंबर दिया जाएगा और एक क्वेश्चन अगर गलत होगा तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे तो मैथ का बीस प्रश्न आएगा, विज्ञान का बीस प्रश्न आएगा, सामान्य जानकारी यानी कि जनरल अवेयरनेस आपके दस क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पर देखिए लिखा है प्रत्येक सही उत्तर के लिए तीन अंक दिए जाएंगे और एक अंक काट लिया जाएगा अगर माइनस होगा तो, यानी कि गलत होने पर। तो यही आपका एग्जाम पैटर्न है। तो सेम टू सेम इसी पैटर्न पर आपका एग्जाम होने वाला है। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है मैथमेटिक्स का, आइडेंटिफाई the prime number, अभाज्य संख्या की पहचान कीजिए। तो इनमें से कौन सा अभाज्य संख्या है? तो यहाँ पर देखिए एक सौ इक्यानवे जो है यह भी आपका अभाज्य संख्या है। एक सौ संतानवे अभाज्य संख्या जो कि किसी से नहीं कटेगा। अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जो किसी से ना कटे, वह स्वयं से कटे और एक से कटे, वही होता है हमारा अभाज्य संख्या। और एक सौ निन्यानवे जो है यह भी या तो स्वयं से कटेगा एक सौ निन्यानवे से या फिर एक से कटेगा, बाकी किसी से नहीं कटेगा। तो तीनों संख्याएं यहाँ पर जो दी गई हैं वह अभाज्य संख्याएं हैं। यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ these. अब देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, what is the average of the number zero zero four ten five and five, यानी कि औसत तो क्या होगा जो कि संख्या है जीरो जीरो चार दस पाँच और पाँच। तो ये देखिए औसत निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि ये जितनी भी संख्या रहती हैं हम इनका योग कर देते हैं बटे अंकों की संख्या से भाग दे देते हैं। तो इसमें कितनी संख्याएं हैं, तो इसमें छह संख्याएं हैं, तो सबका योग करेंगे उसमें छह से भाग दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर चार और दस कितना हो जाएगा चौदह, और इसके बाद यहाँ पर पाँच और पाँच दस, तो चौदह और दस कितना हो जाएगा चौबीस। चौबीस बटा छः हम लोग जब करेंगे तो छः चौक चौबीस, यानी कि आपका चार आंसर आएगा। तो चार ऐसा ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, चौथे का बी, सॉरी दूसरे का बी, चार ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन कह रहा है if x equal to zero then mod of x is equal to, यदि x equal to zero है तो मॉड ऑफ x किसके बराबर होगा। तो देखिए दोस्तों, कभी भी कोई भी संख्या रहे, जैसे कि यहाँ पर मॉड ऑफ x दिया है, इसका मान हमेशा और हमेशा पॉजिटिव ही आता है, हमेशा पॉजिटिव आपको लेना रहे। अब देखिए यहाँ पर x दिया गया है तो mod of x equal to plus x हो जाएगा, ठीक, यही इसका मतलब होता है। अब यहाँ पर देखिए अगर कोई संख्या, जैसे कि हम आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहे हैं, माइनस वन दिया है, कह रहा है माइनस वन का मॉड क्या होगा, तो मॉड ऑफ माइनस वन का मान हमेशा ये प्लस वन आएगा। कोई भी संख्या ले लेंगे, अगर उसके आगे पीछे अगर मॉड लगा है तो उसका मान हमेशा पॉजिटिव लेना है। कोई कह दे कि मॉड ऑफ माइनस थर्टीन है, इसका मान कितना होगा, तो अगर ये ऐसा है मॉड लगा है तो इसका मान हमेशा प्लस थर्टीन आएगा। अब ये बात अलग है आप प्लस आगे लिखें या ना लिखें, लेकिन ये हमेशा पॉजिटिव मान आपको लेना है। इसका मतलब यही होता है अगर किसी भी संख्या के आगे पीछे कुछ भी अगर मॉड लग गया है तो उसका मतलब आपको पॉजिटिव में उसका अंक लेना है, चाहे वह संख्या पॉजिटिव हो या निगेटिव, आपका मान जो आएगा वह हमेशा पॉजिटिव में आएगा। सेम उसी तरह से ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि ये जो x equal to zero है, कह रहा है इसको अगर मॉड x का मान तब बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए ये जीरो है तो मॉड ऑफ जीरो का मान जीरो ही आएगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन कह रहा है, चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि दो का पावर जीरो है तो इसका मान कितना होगा। तो देखिए दो का पावर जीरो अगर दिया गया है तो इसका मान जो आएगा वह एक आएगा, क्योंकि कोई भी संख्या अगर रहे, चाहे एक रहे, चाहे दो रहे, चाहे आठ रहे, चाहे दस रहे, चाहे एक्स रहे, चाहे पी रहे, अगर कोई भी संख्या दिया गया है अगर उसके ऊपर जीरो लग गया तो उसका मान हमेशा वन आता है। इतना आपको पता होना चाहिए। अब दस का पावर जीरो कर देंगे तो भी इसका मान वन आएगा, अब चाहे एक्स का पावर जीरो कर देंगे तो भी इसका मान वन ही आएगा। तो फोर का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा वन। किसी भी संख्या का पावर अगर जीरो है तो उसका मान वन होता है। पांचवा कह रहा है यहाँ पर find the two roots of equation x square plus seven x plus twelve equal to zero. कह रहा है इसका दो समीकरण, दो मूल होंगे और वो कौन कौन से होंगे। तो देखिए x square plus seven x plus twelve दिया गया है, इसका जब हम लोग गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर देखिए जो लास्ट वाला अंक रहता है इसका हम लोग ऐसे दो गुणनखंड करेंगे जिनके कि यहाँ पर देखिए प्लस है ना, तो कि जिनका योग जो हो वह सात हो और उनका जो गुणनफल हो वह बारह हो। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, x square plus three x plus four x करेंगे प्लस ट्वेल्व हो जाएगा यहाँ। तो इस तरह से हम लोग इसको दो खंड में तोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पर तीन एक्स और चार एक्स दोनों का गुणनफल करेंगे तो हमारा बारह आ जाएगा और इनका योग करेंगे तो सात आ जाएगा। इस तरह से हम लोग यहाँ पर एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस थ्री बचेगा और प्लस यहाँ पर फोर कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस थ्री बचेगा। फिर एक कोष्टक में हमारा एक्स प्लस थ्री आएगा, एक कोष्टक में एक्स प्लस फोर। अब देखिए एक्स प्लस थ्री आ गया और इसके बाद एक्स प्लस फोर आ गया। अब इसका मान हमारा जीरो हो जाएगा, तो यक्स का मान कितना आ जाएगा, एक माइनस तीन आएगा और एक माइनस चार आ जाएगा, क्योंकि इतना बराबर एक बार जीरो करेंगे तो माइनस तीन आएगा, इतना बराबर एक बार जीरो करेंगे तो ये माइनस चार आएगा, तो माइनस तीन और माइनस चार आएगा। ऑप्शन नंबर ऐसा बी दिख रहा है, तो पांचवें का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब छठा क्वेश्चन कह रहा है which option is correct, कौन सा विकल्प सही है। ऑप्शन ए कह रहा है कि चार सौ छप्पन बड़ा है चार सौ पैंसठ से, तो ये आपका गलत है क्योंकि चार सौ पैंसठ बड़ा है चार सौ छप्पन छोटा है। दूसरा कह रहा है चार सौ छिहत्तर बड़ा है चार सौ सड़सठ से, ये बिल्कुल सही है। सी वाला कह रहा है चार सौ तीन बड़ा है चार सौ तीस से, ये आपका गलत है। चार सौ संतावन बड़ा है चार सौ पचहत्तर से, ये भी आपका गलत है। अब देखिए यहाँ पर सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच गुणे माइनस दो माइनस आठ माइनस बारह है, इसके बाद यहाँ पर प्लस है सोलह भागा माइनस आठ। तो देखिए ये पाँच गुणे माइनस दो है, ये इसका मान कितना आ जाएगा, माइनस दस आ जाएगा, माइनस, अब देखिए यहाँ पर कोष्टक में आठ माइनस बारह यानी कि माइनस चार बचेगा, ये हो गया, प्लस ये सोलह है, भागा है तो भागा है तो इसको हम लोग गुणे में जब करेंगे तो वन बाई माइनस एट आ जाएगा। अब यहाँ से काटेंगे तो ये हमारा दो आ जाएगा। अब देखिए ये माइनस दस हो गया, ये प्लस चार हो गया। अब यहाँ पर देखिए नीचे माइनस है, ये वाला जो आपको माइनस दिख रहा है, अब ये कितना आ जाएगा, माइनस दो आ जाएगा। तो अब देखिए माइनस दस माइनस दो माइनस बारह, माइनस बारह में से प्लस चार जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस आठ बचेगा। तो सातवें का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी माइनस आठ। अब देखिए आठवां क्वेश्चन यहाँ पर है, if x cube equal to तीन सौ तिरालीस then find the value of x. यदि एक्स क्यूब इक्वल टू तीन सौ तिरालीस है तो फिर एक्स का मान क्या होगा। तो देखिए एक्स क्यूब का मान तीन सौ तिरालीस है, एक्स का मान पूछा है, तो देखिए पहला ऑप्शन तो आपका होगा नहीं, क्योंकि एक्स क्यूब इक्वल टू तीन सौ तिरालीस है तो उसका अगर हम अगर घनमूल निकालेंगे तो तीन सौ तिरालीस नहीं आएगा। अब देखिए ये जो तीन है ये आपका सत्ताईस का आता है, तो अगर एक्स क्यूब इक्वल टू सत्ताईस रहता तब आपका थ्री ऑप्शन हो जाता। और यहाँ पर ये जो दिया गया है तो अगर एक्स क्यूब इक्वल टू चौंसठ रहता तो आपका चार आप सही हो जाता एक्स का मान, बट यहाँ पर जो दिया गया है इसका तीन सौ तिरालीस का घनमूल हमारा आएगा सात, तो उसके सात सत्ते उनचास, उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस, तो यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आठवें का यहाँ पर डी करेक्ट हो गया। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है, कह रहा है कि अंडर रूट हंड्रेड है plus under root forty nine है इक्वल टू कितना होगा। अब हमें देखिए पता है under root hundred equal to कितना हो जाएगा टेन, तो ये टेन हो गया, plus under root forty nine है, इसका मान कितना होगा सात, दोनों मिला के कितना हो गए सत्रह हो गए। सत्रह ऑप्शन में कहीं पर दिख नहीं रहा है, तो हमें क्या करना है, इसका हम लोग करने लगा दिए, अब सत्रह का स्क्वायर कर दिए। इसमें कोई दिक्कत तो होगा नहीं आप लोगों को, इतना सब कुछ सही है, आपको समझ में आ गया होगा कि कोई भी संख्या है उसका हम स्क्वायर कर दिए, फिर उसके ऊपर अगर हम करने लगा दें तो उसका मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए सत्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो सत्रह तो under root two eighty nine, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर एक करेक्ट हो जाएगा। तो नाइन का ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखिए दसवां क्वेश्चन है, तिरानवे चौवन इक्कीस गुणे छः सौ पच्चीस, इसका जब आप लोग गुणनफल गुणन सॉरी गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तो ये आएगा आपका बी वाला ऑप्शन आ जाएगा, इसे आप लोग गुणा कर लीजिएगा, आ जाएगा। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, largest four digit number divisible by eighty eight is, कह रहे अट्ठासी से विभाजित चार अंकों की अधिकतम संख्या कौन सी होगी। तो देखिए अट्ठासी से विभाजित करना है, तो देखिए इसको ज्ञात करने के लिए हम सिंपल सा तरीका अपनाएंगे। यहाँ पर कह रहा है अट्ठासी से भाग विभाजित होना चाहिए वो संख्या, और कह रहा है कि अधिकतम संख्या होनी चाहिए ना, चार अंकों की अधिकतम संख्या। अधिकतम संख्या कितना मान लेते हैं हम लोग, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे मान लेते हैं। ये हो गया हमारा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब देखिए अब इसका हम लोग भाग करेंगे तो अट्ठासी का नाम कितना हो जाएगा, अट्ठासी आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ से कितना हो जाएगा, एक सौ उन्नीस आ जाएगा। अब देखिए अब अट्ठासी है, इसको एक बार फिर लेकर जाएंगे, फिर ये हमारा अट्ठासी आ जाएगा, तो ये हमारा कितना बचेगा, थ्री वन नाइन आ जाएगा ये। अब देखिए थ्री वन नाइन को जब हम लोग इसको फिर से भाग देंगे तो ये हमारा तीन बार जाएगा, तो अट्ठासी तिया कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन। तो दो सौ छप्पन यहाँ से घटा देंगे तो यहाँ पर हम सॉरी दो सौ चौवन बचेगा, दो सौ चौंसठ यहाँ पर हो जाएगा, ये दो सौ चौंसठ आएगा, दो सौ चौंसठ हो गया। तो दो तीन सौ उन्नीस में से दो सौ चौंसठ जब हम लोग घटाएंगे तो ये हमारा पचपन बचेगा। तो लास्ट में हमारा देखिए जो शेषफल बच रहा है ये पचपन बच रहा है। अब देखिए जो पचपन है, हमारा जो संख्या था नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, इसमें से हम लोग जब पचपन घटा देंगे तो यही हमारा संख्या निकल कर आ जाएगा निन्यानवे चौवालीस। तो निन्यानवे चौवालीस हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसा किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है। बारह नंबर का क्वेश्चन है, फाइंड मिसिंग नंबर, जो संख्या यहाँ पर मिस किया गया है, जो नहीं दिया गया उसे आपको बताना है। यहाँ पर देखिए ये जो संख्या है एक, ये वन का क्यूब है, यहाँ पर जो संख्या आठ है ये दो का क्यूब है, यहाँ पर जो सत्ताईस है यह तीन का क्यूब है, तो यहाँ पर जो चौंसठ है यह चार का क्यूब है, यहाँ पर जो एक सौ पच्चीस है यह पाँच का क्यूब है। अगली संख्या जो आएगी वह छः का क्यूब होगा। तो बताइए अब छः का क्यूब क्या होगा, तो छः छः छत्तीस छः का दो सौ सोलह, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो बारह का यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखिए तेरह नंबर का क्वेश्चन कर है अंडर रूट एक दशमलव पाँच छः दो पाँच, इसका वर्गमूल क्या होगा। तो देखिए इसका जो वर्गमूल आएगा ये आपका एक दशमलव दो पाँच आ जाएगा, इसे आप लोग निकाल लीजिएगा, आ जाएगा।
अब देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन है, इफ पी का power x equal to Q का power I y equal to R का power z and Q by P equal to R by Q then two Z by X plus Z equal to क्या होगा। तो दोस्तों इसे आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ये मेरे से सॉल्व नहीं हो पाया है। अगर आप लोग सॉल्व कर पा रहे होंगे तो आप इसे ज़रूर सॉल्व कर लीजिएगा, बट इसका जो आंसर है ये आपका बी वाला ऑप्शन आएगा, वाई बाई एक्स। अब देखिए पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, वन बाई फोर इसका पावर कह रहा है माइनस टू का मान कितना होगा। तो देखिए वन बाई फोर है, इसका पावर माइनस टू है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए ये जो वन बाई फोर का पावर माइनस टू है इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई फोर का पावर माइनस टू, इस तरह से लिख सकते हैं। अब ये फोर का पावर माइनस टू ऊपर जाएगा तो ये फोर का पावर प्लस टू हो जाएगा। अब ये हमारा कितना हो जाएगा, अब चार चौक का सोलह, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा सोलह। तो पंद्रह का डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया। सोलह नंबर क्वेश्चन का है फाइंड लार्जेस्ट नंबर, अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या आपको ज्ञात करना है। संख्या दिया गया है तीन बटा पाँच, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तीन बटा पाँच, फिर है दो बटा तीन है, फिर एक बटा सॉरी एक बटा चार है और चार बटा सात है। अभी देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करना है, तो इसमें देखिए हम लोग क्या करेंगे, बड़ी संख्या ज्ञात करने के लिए यहाँ से ऐसे तिर्यक हम लोग गुणा करेंगे। तो तीन त्रिक का नौ, इसके नीचे नौ लिख दिए। अब ये देखिए पाँच दूना कितना हो गया दस, तो कौन सी संख्या हमारी बड़ी आ गई, दस वाली संख्या बड़ी आ गई, यानी कि दो बटा तीन बड़ा है और जो तीन बटे पाँच है ये छोटा है, तो ये हमारा गलत हो गया, तो ऑप्शन पहला हट गया। अब देखिए अब हम इसमें और इसमें दो बटे तीन और एक बटे चार में देखेंगे तो कौन सी संख्या बड़ी है, तो देखिए दो चार दूना कितना हो जाएगा हमारा, अब यहाँ से तिर्यक गुणा करेंगे तो चार दूना कितना आएगा हमारा, ये आठ आ जाएगा, आठ आ गया। देखिए यहाँ पर आठ लिख दिए। अब ये तीन इक्यानवे तीन, अब हमें पता चल गया कि तीन बड़ा है कि आठ बड़ा है, आठ बड़ा है, यानी कि एक बटे चार और दो बटे तीन में कौन सा संख्या बड़ा हो गया, दो बटे तीन बड़ा हो गया, तो एक बटे चार हमारा हट गया। अब बचा दो बटे तीन और चार बटे सात। तो अब इसी तरह इसमें भी तिर्यक गुणा करेंगे तो देखिए जब सात का गुणा हम लोग दो में करेंगे तो ये हमारा चौदह आ जाएगा, चौदह आ गया। अब इसका बजाय तीन का गुणा चार में करेंगे तो बारह आ जाएगा। तो हमें देखिए पता चल गया कि जो बारह है, बारह के जगह पर क्या दिया गया है चार बटा सात, और चौदह के जगह पर दो बटा तीन दिया गया है, तो हमारी बड़ी संख्या क्या हो जाएगी दो बटा तीन। तो दो बटा तीन ऑप्शन नंबर डी वाला दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, Cosec square theta minus cot square theta equal to कितना होगा? तो देखिए दोस्तों, हमें पता है कि cosec square theta equal to जो फार्मूला होता है cosec square theta equal to one plus cot square theta होता है। तो यहाँ पर कोसेक स्क्वायर थीटा जो दिया गया है इसको यहीं पर रहने देते हैं, फिर काट स्क्वायर जो थीटा इधर है राइट हैंड साइड में उसको हम इस तरफ लेकर आएंगे तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा और ये हमारा इक्वेशन इस तरह से बन जाएगा और इसका मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो वन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट। तो सत्रह का यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब चलते हैं अट्ठारह नंबर के क्वेश्चन पे। कह रहा है if A plus B equal to पाँच and A minus B equal to under root seventeen then A B equal to क्या होगा। यदि A plus B equal to पाँच है और A minus B equal to under root सत्रह है तब ए बी का मान क्या होगा। तो देखिए हमें पता है कि थोड़ा इसे ऊपर कर दें, एक फार्मूला होता है ए माइनस बी का whole square equal to A plus B का whole square minus four A B. ये फार्मूला आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए ए माइनस बी का मान हमें पता है कितना है, अंडर रूट सत्रह। अब अंडर रूट सत्रह है तो इसका जब हम लोग स्क्वायर करेंगे तो ये सत्रह आ जाएगा। यहाँ पर देखिए माइनस बी का मान अंडर रूट सत्रह दिया है। अब इसका जब स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट सत्रह का स्क्वायर सत्रह हो जाएगा। इसके बाद ए प्लस बी जो दिया गया है पाँच दिया गया है, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये पच्चीस आ जाएगा। माइनस करेंगे फोर और यहाँ पर ए बी हम ज्ञात करेंगे। ठीक, अब देखिए माइनस फोर ए बी जो दिया गया है इसको हम लोग राइट हैंड साइड में लाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे और ये जो सत्रह है इसको राइट हैंड साइड में करेंगे। तो देखिए four A B equal to हमारा क्या हो जाएगा, पच्चीस माइनस सत्रह, यानी कि four A B equal to पच्चीस माइनस सत्रह। तो अब देखिए पच्चीस में से सत्रह जाएगा, कितना बचेगा हमारा, पाँच तीन आठ। तो four A B equal to आठ हो गया। अब इसे काटेंगे, चार से दो आ जाएगा, यानी कि ए बी का मान कितना आ गया हमारा दो। तो ऑप्शन नंबर दो कहाँ पर है दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए है। तो अट्ठारह का यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं in a right angled triangle two side are three centimetre and four centimetre, find the length of hypotenuse in centimetre. कह रहे एक समकोण त्रिभुज में दो भुजाएं तीन सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर हैं, सेंटीमीटर में कर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर कर्ण की लंबाई ज्ञात करना है। यहाँ पर देखिए हम लोग इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। एक भुजा तीन है, एक भुजा चार है, तो कह रहा है यहाँ पर जो संख्या आएगा क्या आएगा, वो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, यही तो होता है पाइथागोरस प्रमेय से। तो यहाँ पर तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ प्लस सोलह इक्वल टू अंडर रूट पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस का वर्गमूल पाँच, तो ऑप्शन नंबर पाँच यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
साइन पाई का मान, साइन पाई, साइन पाई मतलब होता है 180 अंश, तो साइन 180 अंश का मान कितना होगा, तो साइन 180 अंश का जो मान होता है वह होता है जीरो। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा मैथ का पोर्शन खत्म होता है। इसके बाद जो अगला पार्ट आएगा वो हमारा साइंस और जनरल अवेयरनेस वाला वीडियो अलग वीडियो बना देंगे, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो मैथ आप लोग तो देख ही लिए, बाकी साइंस और जनरल अवेयरनेस का वीडियो हम बहुत जल्द ही प्रोवाइड कर देंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने हमारा Objective Center जीके वाला चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उसे जरूर सब्सक्राइब कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पर आपका जीके जीएस का क्वेश्चन कराया जा रहा है जो कि आपके से रिलेटेड रहेंगे आपके एग्जाम से, तो आप लोग उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और ये जो पेपर है आपका NPCIL का है। अब बार्क में भी इसी तरह से आपका पूछा जाएगा, IGCAR में भी इसी तरह से पूछा जाएगा, और जो भी other department of atomic energy के अंतर्गत आते हैं तो कैटेगरी सेकंड वालों के लिए सेम टू सेम इसी पैटर्न पर पेपर आने वाला है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.